नमस्ते छात्राओं। इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं किसी भी संगठना का स्वरूप किस प्रकार का होता है और उसमें कौन-कौन सी प्रक्रियाएँ होती हुई दिखाई देती हैं। मनोविज्ञान के विषय को लेकर जो ब्रिज कोर्स हमने शुरू किया है इस सत्र में, इस सत्र का या इस ब्रिज कोर्स का ये चौथा दिन हम कह सकते हैं। और एक और दिन एक और वीडियो ट्यूटोरियल के साथ हमारा ब्रिज कोर्स खत्म होगा और उसके बाद हम अपने सिलेबस को सिलेबस की हम शुरुआत करेंगे। तो अभी इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं सबसे पहले कि संगठना क्या होती है, कोई भी संस्था क्या होती है। संगठना इस शब्द में प्रथम शब्द आता है संघ। संघ अर्थात समूह। समूह कुछ लोग जहाँ एकत्रित आते हैं हम उसे समूह कहते हैं, लेकिन उसे संघ तब कहा जाता है जब जो लोग एकत्रित हुए हैं उनका एक साथ आने का कोई एक विशेष उद्देश्य है और उस उद्देश्य के कारण ही वो एक साथ बने रहते हैं। तो जहाँ कुछ ऐसे लोग जिनकी क्षमताएँ अलग-अलग हैं, कुछ ऐसे लोग जिनके कौशल अलग-अलग हैं, जिनके अनुभव अलग-अलग हैं, लेकिन उन सबका उद्देश्य किसी एक चीज को बनाना या कोई सर्विस देना, इस प्रकार का कोई एक उद्देश्य उन पूरे समूह में जितने भी लोग हैं उनका जब होता है और ऐसे लोग जब एक साथ आकर किसी उद्देश्य को लेकर काम करते हैं तो ऐसे समूह को या ऐसे एस्टैब्लिशमेंट को, ऐसा जो भी एक प्रस्थापित, आप उसे ऑफिस कह लीजिए, फैक्ट्री कह लीजिए, कंपनी कह लीजिए, उसे संस्था या संगठना कहा जाता है। आमतौर पर जब हम संगठना ये शब्द सुन, सुनते हैं तो हमें याद आती है यूनियन, जो कि लेबर यूनियन होती है या कोई एक राजकीय राजनीति में कोई पक्ष होता है उसकी संगठना होती है। तो यहाँ जो हम रेफरेंस में बात कर रहे हैं, जो संदर्भ है, ये किसी उत्पाद को बनाने वाली या किसी एक सेवा को ग्राहक तक पहुँचाने वाली संस्था संगठना से यहाँ पर हमें तात्पर्य है और हम उसी संदर्भ में बात करेंगे। कोई भी संगठना या संस्था जब काम करती है तो उसमें तीन महत्वपूर्ण घटक होते हैं, कर्मचारी, प्रक्रिया और तंत्रज्ञान। कर्मचारी अर्थात वहाँ काम करने वाले सभी दर्जे के काम करने वाले सभी लोग, क्योंकि संस्था लोगों से ही बनती है। संस्था में बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर है, मशीनरी है, बहुत बड़ी जगह है, बहुत सारा रॉ मटेरियल है, लेकिन जब तक उस सब चीज़ों को हैंडल करने वाले, उनकी व्यवस्था देखने वाले, मशीन चलाने वाले प्रशिक्षित लोग ही अगर वहाँ पर नहीं होते हैं, कर्मचारी ही नहीं होते हैं, तो बाकी सारी चीज़ें धरी की धरी रहती है। इसलिए संस्था में सबसे महत्वपूर्ण होता है वहाँ के कर्मचारी। कर्मचारी लोग वहाँ के सभी अच्छे हैं, प्रशिक्षित है, अपना काम अच्छे से जानते हैं, अपने उद्देश्य को पहचानते हैं और एक दूसरे के साथ मेल मिलाप के साथ रहते हैं, काम करते हैं, तो वो संगठना बहुत अच्छे से काम करती है। अगर कर्मचारी वर्ग प्रशिक्षित नहीं हुआ, अगर उसकी संख्या पर्याप्त नहीं हुई, काम बहुत ज्यादा है, लोग बहुत कम है, लोगों का एक दूसरे के साथ मेल मिलाप नहीं है, काम की जगह पर बहुत तनाव है, लोगों को एक दूसरे से डर लगता है, असुरक्षा महसूस होती है, तो ऐसे वातावरण में कभी भी कंपनी का काम अच्छा नहीं होगा और वो बढ़ेगी भी नहीं आगे। तो दोनों दृष्टि से कर्मचारी जो है एक महत्वपूर्ण घटक होता है किसी भी संगठना या संस्था का।
अब कोई भी संस्था संगठना, जैसे कि आप बैंक कह लीजिए, जहाँ पर वित्तीय सेवाएँ हमें मिलती है, आप स्कूल कॉलेज कह लीजिए जहाँ पढ़ाई होती है, आप कोई फैक्ट्री कह लीजिए, कपड़े की फैक्ट्री है या बिस्किट बनाने वाली फैक्ट्री है या कोई भी अन्य चीज़ बना करने बनाने वाली फैक्ट्री है, या कोई रेस्टोरेंट है, होटल है, कोई मॉल है, तो ये सभी जो है ये संस्थाएँ हैं, संगठनाएँ हैं जहाँ बहुत सारे लोग एक साथ काम करते हैं। तो ऐसी हर जगह पर वो किस उद्देश्य से वो संस्था काम कर रही है उसके आधार पर वहाँ कुछ प्रक्रियाएँ होती हैं। जैसे स्कूल कॉलेज है तो पढ़ाई होती है, परीक्षा होती है। बिस्कुट बनाने वाली फैक्ट्री है तो वहाँ पर कच्चा माल आता है, उस पर प्रक्रिया होती है, उत्पादन बनता है। अगर बैंक है तो पैसे का लेन देन होता है, उसका रिकॉर्ड कीपिंग होता है, बाकी कुछ चीज़ें होती है। तो इस तरह से हर संस्था संगठना में अपने अपने काम या उद्देश्य को लेकर कुछ प्रक्रियाएँ चलती है, कुछ पद्धतियाँ चलती है, काम करने के कुछ तरीके होते हैं। तो ये भी एक महत्वपूर्ण घटक है। और तीसरा महत्वपूर्ण घटक जो आज के समय में तो बहुत ही महत्वपूर्ण है वो है तंत्रज्ञान। कंप्यूटर कह लीजिए, मशीनरी कह लीजिए, चीज़ों को काम करने के ऑटोमेटिक मशीन है, जैसे पैकेजिंग वगैरह भी आजकल मशीन से होता है। तो लोगों को काम करने के लिए जितने भी साधन दिए जाते हैं वो भी सब टेक्नोलॉजी बेस्ड होते हैं। तो ये सब टेक्नोलॉजी भी आज संगठना को चलाने का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। जैसा कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, पीपल अर्थात कर्मचारी, प्रोसेस अर्थात प्रक्रिया और टेक्नोलॉजी अर्थात तंत्रज्ञान, ये तीन महत्वपूर्ण घटक तो होते ही है। पर यहाँ इस डायग्राम से हमें समझ में आता है कि ये तीन घटक स्वतंत्र नहीं है, ये एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ये एक दूसरे को ओवरलैप कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लोग बिना तक टेक्नोलॉजी के काम नहीं कर सकते, वैसे ही लोग बिना प्रोसेस के भी काम नहीं कर सकते। प्रोसेस जो है वो लोगों के बिना भी नहीं चलेगी, कोई प्रक्रिया तंत्रज्ञान के बिना भी नहीं चलेगी। सिर्फ टेक्नोलॉजी है, मशीनरी है, सामान है, लेकिन लोग भी चाहिए और उसकी एक प्रक्रिया भी चाहिए। तो ऐसे ये एक दूसरे से संबंधित होते हैं, एक दूसरे पर अवलंबी होते हैं ये तीनों घटक, और तभी ही संस्था संगठना का काम अच्छे से चल सकता है। संगठना के तीन प्रकार हम बता सकते हैं। कुछ संगठनाएँ सेवा देने वाली होती है, सर्विस इंडस्ट्री हम जिसे कहते हैं। जैसे आजकल जोमेटो स्विगी का ज़माना है, ऑनलाइन शॉपिंग का ज़माना है, तो चीज़ें आपको आपके घर पर आकर मिलती है, ये सर्विस आपको दी जा रही है। आपको लेने टैक्सी आती है, ये सर्विस है। बैंकिंग भी सर्विस सेक्टर में आता है। आप पार्लर जाते हैं तो आप कोई उत्पाद नहीं खरीदते हैं, आप अपने देखरेख के लिए कुछ सेवाएँ उनसे लेते हैं। तो ऐसी बहुत सारी संस्थाएँ और संगठनाएँ होती है जो सेवा देने का काम करती है। वो हम कुछ सर्विस उनसे खरीदते हैं, बदले में उनको पैसे देते हैं।
तो कुछ संगठनाएँ ऐसी होती है जो उत्पाद निर्माण करने वाली होती है। हमारे घर में, हमारे आसपास हम आँख खोलकर देखें तो जितनी भी सारी चीजें रखी हुई है जो हमने बाजार से उठाई है, वो हर एक चीज को बनाने वाली एक फैक्ट्री होती है। वहाँ पर वो चीजें बनती है, बिकने के लिए बाजार में आती है। हम ग्राहक है, हम खरीदार है, तो हम पैसे देकर उस उत्पाद को खरीदते हैं। तो ऐसे उत्पादों के निर्माण करने वाली कुछ संगठनाएँ होती हैं जो प्रोडक्शन करती है, और कुछ संगठनाएँ होती है जो सामाजिक संगठनाएँ भी हम कह सकते हैं, जो सामाजिक काम करते हैं, सामाजिक समाज के हित के लिए काम करते हैं। ये नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन भी होती है जहाँ पैसा कमाना, प्रॉफिट, ये कोई उद्देश्य नहीं होता, तो वो समाज से पैसा लेकर समाज के ही उपयोग का काम करती है। तो ऐसे भी कुछ संगठनाएँ, संगठनाओं के प्रकार हम जान सकते हैं। हर एक संस्था संगठना में एक अधिश्रेणी होती है। आ, हर एक संस्था संगठना का कोई मालिक होता है, एक व्यक्ति मालिक हो सकता है या कोई एक कार्यकारी संचालक मंडल हो सकता है, ग्रुप ग्रुप ऑफ पीपल हो सकता है, बोर्ड हम जिसे कहते हैं। जैसे कॉलेज का भी एक मैनेजिंग कमेटी होती है, कॉलेज का एक मैनेजमेंट होता है, स्कूल का एक मैनेजमेंट होता है, वैसे कंपनी का भी एक मैनेजमेंट भी हो सकता है जिसमें बहुत सारे लोग हैं, वो सब मिलकर कंपनी को चलाते हैं, या तो किसी कंपनी का, फैक्ट्री का, बिजनेस का कोई एक अकेला मालिक भी हो सकता है। तो उसके हाथ के नीचे या उस उसको मदद करने वाले उसके निचली श्रेणी पर हम कह सकते हैं व्यवस्थापक होते हैं। अगर आवश्यकता हो तो विभाग प्रमुख होते हैं, काम को सुपरवाइज करने के लिए, देखरेख करने के लिए पर्यवेक्षक होते हैं, काम करने वाले कर्मचारी होते हैं, और इस संस्था में जो भी उत्पाद बन रहा है या सेवा दी जा रही है उसे लेने वाले ग्राहक होते हैं। तो इस प्रकार की अधिश्रेणी में काम चलता है। ये हर एक ऊपर का जो लेवल है वो नीचे वाली लेवल पर निर्भर करता है। जैसे कि कर्मचारी काम करेंगे तो पर्यवेक्षक का काम होगा, पर्यवेक्षक ठीक से रिपोर्टिंग करेगा तो विभाग प्रमुख को पता चलेगा, विभाग प्रमुख अपना काम ठीक से करेंगे तो व्यवस्थापक जो है वो पूरी कंपनी को चला पाएँगे, और मैनेजर्स अगर अपना काम अच्छे से करते हैं तभी मालिक आश्वस्त हो पाएगा कि हाँ चलो मेरे कंपनी में जो है, फैक्ट्री में जो है अच्छा काम चल रहा है, मुझे चिंता करने की जरूरत नहीं। ये जो अधिश्रेणी होती है ये निर्णय के प्रक्रिया के लिए या संप्रेषण के लिए भी जरूरी होती है। जैसे अगर कोई जो कोई मालिक है उसने कंपनी के लिए कोई डिसीजन लिया कि हम हमारी कंपनी में इस इस प्रकार की बदलाव होंगे, तो वो जैसे सुरक्षा को लेकर है, अगर सुरक्षा की कमी है जब काम की जगह पर और वो चाहता है, मालिक चाहता है कि कुछ और साधन वहाँ पर इस्टेब्लिश किए जाए या कुछ नई मशीनरी लाई जाए, तो उसके बारे में वो खुद जाकर कर्मचारी को नहीं बताता है, वो वहाँ से व्यवस्थापक को बताता है। व्यवस्थापक देखता है कितनी जरूरत है, कहाँ करना है, क्या करना है, फिर वो उस उस डिपार्टमेंट में बताता है। डिपार्टमेंट के जो हेड्स होते हैं वो वहाँ पर जो सुपरवाइजर है उनको बोलते हैं देखो ऐसे ऐसे लोग आने वाले, ऐसे ऐसे मशीनरी आने वाली है, वो ठीक से सब हो जाए देख लेना।
और पर्यवेक्षक जो होता है वो कर्मचारियों को कहता है कि उनको क्या काम करना है, क्या नई चीजें आई है, उसको कैसे इस्तेमाल करना है, उनकी ट्रेनिंग करवाता है या जरूरत हो तो उनसे आवश्यकता अनुसार काम करवाता है। तो ऊपर मालिक सोचता है तब जाकर वो नीचे इसी अधिश्रेणी के द्वारा कर्मचारी तक वो चीज पहुँचती है। उसी प्रकार से कई बार ऐसा होता है कि कर्मचारियों की कुछ आवश्यकताएँ होती है तो वो पर्यवेक्षक को कहते हैं, पर्यवेक्षक उन्हें विभाग प्रमुख के सामने रखता है, विभाग प्रमुख मैनेजर्स को कहता है, मैनेजर्स मालिक को कहता है। अगर मालिक को मंजूर हुआ या मैनेजमेंट को मंजूर हुआ तो वो चीज फिर से ऊपर से नीचे तक आती है। तो कम्युनिकेशन हो या डिसीजन मेकिंग हो या लीडरशिप हो, ये सभी चीजों में इस प्रकार की अधिश्रेणी का बहुत महत्व। संस्था किस उद्देश्य से काम करती है, कौन सा उत्पाद बनाती है या सेवा देती है, उस हिसाब से उसमें अलग-अलग विभाग होते हैं। जैसे कोई भी अगर उत्पाद बनता है तो उसके लिए रॉ मटेरियल, जैसे हम कहते हैं कच्चा कुछ सामान लगता है, जैसे कपड़ा बनाने के लिए धागा लगता है, धागा बनाने के लिए कपास लगता है। तो जो भी रॉ मटेरियल ज़रूरी है कंपनी में या सेवा देने वाली भी जो संगठनाएँ होती हैं उनमें भी कुछ सामान की आवश्यकता होती है, तो उनकी जो खरीदारी है वो सब खरीद विभाग देखता है। जो सामान आ गया है उस पर कुछ प्रोसेस होके उसका एक उत्पाद बनेगा तो वो सारी चीजें प्रोडक्शन डिपार्टमेंट देखता है, उत्पाद विभाग। जो प्रोडक्ट बना हुआ है उसे बाजार में बेचना भी पड़ता है। बेचने के लिए जोर शोर से हर चीज का विज्ञापन करना पड़ता है आजकल, क्योंकि हर एक उत्पाद के दस से भी ज्यादा पर्याय मार्केट में ऑलरेडी रह सकते हैं और ग्राहक उन्हें खरीद भी रहे हैं, तो ग्राहक उन्हें छोड़ हमारा नया माल खरीदे तो कुछ उस पर स्कीम दी जाती है, उसका विज्ञापन किया जाता है, बड़े-बड़े लोगों को इसके लिए साइन किया जाता है, टीवी, रेडियो, हर जगह पेपर में उसका ऐड चलाया जाता है। तो ये सारी व्यवस्था जो होती है वो विज्ञापन विभाग देखता है। सिर्फ विज्ञापन करने से नहीं होता, चीजों का मार्केटिंग भी करना पड़ता है। जैसे विज्ञापन भी एक प्रकार का मार्केटिंग ही है, पर मार्केटिंग के साथ साथ जो आपके दुकानदार होते हैं, जो अल्टीमेटली वो माल बेचेंगे, उन तक आपको वो चीजें डिस्ट्रीब्यूट करनी पड़ती है, उनको भी कुछ चीजों करने के लिए आपको कहना पड़ता है। तो वो सारी चीजें जो होती है, उनसे ऑर्डर लेना, उनको माल देना या उनको कुछ और रियायत देना ताकि वो अपना माल प्रमोट कर सके। तो ये सारा डिपार्टमेंट जो है वो मार्केटिंग और डिस्ट्रीब्यूशन डिपार्टमेंट में होता है। ग्राहक जो होते हैं उनकी कभी कुछ समस्याएँ भी हो सकती है सर्विस को लेकर या प्रोडक्ट को लेकर। जैसे हमें, हम भी ग्राहक हैं, हमको भी कभी-कभी समस्याएँ होती हैं, तो हम कस्टमर केयर नंबर पे फोन करते हैं, अपनी तकरार जो है, समस्या जो है वो बताते हैं, कंप्लेंट बताते हैं, और उस कंप्लेंट का अगर आगे कुछ होता है और हमें हमारा समाधान मिलता है समस्या का, तो हमें बहुत अच्छा लगता है। तो एक कंपनी जहाँ पर समस्या निवारण के केसेस बहुत कम आते हैं, मतलब कंप्लेंट्स कम आती है, वो एक अच्छी कंपनी मानी जाती है। और वो भी एक अच्छी कंपनी है जहाँ पर समस्याएँ तो आती हैं पर उनको सुलझाया जाता है, ग्राहक का संतोष अहम माना जाता है, उसको महत्व दिया जाता है। इन सब के साथ साथ किसी भी संस्था संगठना में एक और डिपार्टमेंट होता है जिसे कहते हैं ह्यूमन रिसोर्स, मानव संसाधन।
मानव संसाधन अर्थात मनुष्य भी किसी भी संस्था संगठना के लिए एक संसाधन के जैसे होता है। अगर मशीनरी है, सामान है, जगह है, बहुत बड़ी फैक्ट्री है तो अपने आप से कोई सर्विस या उत्पाद तैयार नहीं हो जाता, लोगों को करना पड़ता है। कितनी भी अच्छी मशीनरी हो तो भी उसका एक एक ही बटन दबाना पड़ता है, पर वो बटन दबाने के लिए क्योंकि वो कब दबाना है इसके लिए इंसान की ज़रूरत होती है। बहुत सारी जगह पर जैसे आप बैंक में देख लीजिए या आप स्कूल कॉलेज में देख लीजिए, लोगों की आवश्यकता ज़्यादा होती है ऐसे काम करने के लिए। और वो भी सिर्फ़ लोग नहीं, वो लोग प्रशिक्षित चाहिए, पढ़े लिखे चाहिए, जो काम उन, उन उनसे करवाना है वो उनको ठीक से आता है और बहुत अच्छे से आता है, ये भी ज़रूरी होता है। तो किसी भी संगठना में अगर लोग अच्छे हैं, लोगों का एक दूसरे के साथ मेल मिलाप अच्छा है, वो अपनी आइडिया शेयर करते हैं, एक दूसरे से अच्छे से बात करते हैं, एक अच्छा पॉजिटिव एनवायरनमेंट है, स्पर्धा कम है, संतोष ज़्यादा है काम का, तो लोग एक दूसरे से मिलजुल के अच्छा काम करते हैं, तो कंपनी आगे बढ़ती है। लेकिन लोगों के पास वो कौशल ही नहीं है, लोगों के पास ट्रेनिंग नहीं है, लोगों को काम करने में दिक्कत है, लोगों को जो चीज़ें रियायतें चाहिए, जो सामान चाहिए वो सामान नहीं है, लोग एक दूसरे से गुस्सा करते हैं, बहुत कंपटीशन है, एक दूसरे को नीचे खींचना चाहते हैं, एक दूसरे के साथ कोई मेल मिलाप नहीं है, तो ऐसी संगठना कभी भी आगे नहीं जा सकती। तो संगठना में हर व्यक्ति सही जगह पर सही व्यक्ति हो, उसका सही ट्रेनिंग हो, उससे कोई समस्या ना हो, समस्या हो तो वो सुलझाई सुलझाई जाए। इससे संबंधी जो भी चीज़ें, उनका मानसिक स्वास्थ्य अच्छा हो, उनका शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा हो, उनका पारिवारिक वातावरण भी अच्छा हो। परिवार में समस्या होती है तो काम की जगह पर अपने आप से व्यक्ति का ध्यान नहीं लगता, या उन्हें कुछ कभी बीमा बीमा चाहिए, उनको कोई हेल्थ इशू से रिलेटेड कोई हेल्प चाहिए, या उनके बच्चों को पढ़ाई के लिए या कुछ हेल्प कर सकते हैं। ऐसी बहुत सारी चीज़ें की जा सकती है जिससे काम करने वाला व्यक्ति खुश रहे, अपने काम के प्रति संतोष उसे रहे और वो बहुत अच्छे से काम करे। तो ये मानव संसाधन विभाग जो होता है, ये कर्मचारियों को संस्था में नियुक्त करने से लेकर, उनको प्रशिक्षण करने से लेकर वो ठीक से आगे भी काम करते रहे और उन्हें कोई समस्या ना हो, इस सभी विषयों में मानव संसाधन विभाग जो है वो काम करता है। और ये जो डिपार्टमेंट है मानव संसाधन एचआर, ये हमारी साइकोलॉजी से संबंधित होता है क्योंकि यहाँ लोगों के विषय में काम होता है। तो संगठना के ये विभिन्न विभाग जो होते हैं उनमें बहुत सारी प्रक्रियाएँ चलती हैं। संगठना में उत्पाद तैयार होता है, संगठना कोई सेवा मुहैया कराती है, पर संगठना के अंदर भी बहुत सारी प्रक्रियाएँ चलती रहती है। जैसे कर्मचारी चुनाव है, कर्मचारियों का क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, उनमें कौन से कौशल होने चाहिए, कौन से काम के लिए हमको लोग चाहिए हैं। फिर उनकी कुछ साइकोलॉजिकल कभी टेस्ट की जाती है, कभी उन्हें कोई ट्रेनिंग दिया जाता है, ट्रेनिंग में उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया तो फिर उनको आगे जॉब पे रखा जाता है। हर संस्था की अपनी अपनी ज़रूरत होती है, उसके हिसाब से कर्मचारियों का चुनाव किया जाता है। कर्मचारियों को चुनाव करने के बाद आवश्यकता अनुसार प्रशिक्षण भी दिया जाता है। एक व्यक्ति कंपनी में 20, 25, 30 साल काम करता है, तो ज़रूरी नहीं कि शुरुआत में जो कौशल लेकर आया था वही भी 10-15 साल के बाद भी वही काम करेंगे।
ज़रूरत के अनुसार, समय के अनुसार चीज़ें बदलती रहती है, लोगों को बदलना होता है। कभी कभी एक ही काम बार बार करके थक जाते हैं, मोनोटोनस हो जाता है, तो उन्हें ट्रेनिंग की आवश्यकता होती है। तो ये सारी चीज़ें भी संगठना में लोगों के लिए की जाती हैं। हर संस्था को आगे ले जाने के लिए एक नेतृत्व चाहिए होता है, लीडरशिप, जो देख सके कि कंपनी को कहाँ ले जाना है, कितना प्रॉफिट बनाना है, कैसे बना सकते हैं, कंपनी में क्या सुधार की आवश्यकता है, ये सारी चीज़ें जो है वो एक अच्छी लीडरशिप कंपनी को दे सकती है। अगर लीडर अच्छा रहे तो कंपनी आगे बढ़ती है, अगर लीडरशिप विजनरी नहीं रहे तो कंपटीशन का युग है आजकल, दो चार नई कंपनी आई तो आपकी कंपनी जो है पीछे पड़ सकती है। उसी प्रकार से काम करने वाले लोगों में कम्युनिकेशन किस प्रकार से है, ऊपर की अधिश्रेणी में ऊपर के स्तर से लेकर निचले स्तर तक बिल्कुल ओपन कम्युनिकेशन होना चाहिए। हर कोई अपनी बात रखने की हर किसी को अवसर मिलना चाहिए, हर किसी को उसका फीडबैक इंपॉर्टेंट होता है। तो किस प्रकार का संप्रेषण कौन से लेवल पर चलेगा ये भी महत्वपूर्ण है। अगर संप्रेषण ठीक रहा तो समस्याएँ नहीं होती। अगर संप्रेषण कम्युनिकेशन में गड़बड़ हुई, तरीकों में गड़बड़ हुई, जगह कहाँ क्या कम्युनिकेट करना है उसमें गड़बड़ हुई, तो मिसकम्युनिकेशन होता है। और हमारे निजी जीवन में भी हम देखते हैं जहाँ पर हमारे आसपास के लोग हमारे रिलेटिव्स होते हैं, फ्रेंड्स होते हैं, परिवार वाले होते हैं, फिर भी कम्युनिकेशन के कारण कितने प्रॉब्लम्स होते हैं, अच्छा कम्युनिकेशन ना हो तो। तो जहाँ एक दूसरे से परिचित भी नहीं है लोग, सिर्फ काम करने के लिए एक जगह पर आते हैं, एक दूसरे को ज़्यादा अच्छे से जानते भी नहीं हैं, या वो एक दूसरे की गलतियों को नज़रअंदाज कर दे, ऐसा उनके पास कोई कारण नहीं है, ऐसे में तो मिसकम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा गंभीर समस्याएँ निर्माण कर सकता है। तो इसलिए संप्रेषण कैसा हो इसका ध्यान रखना भी आवश्यक है। साथ ही जहाँ लोग काम कर रहे हैं वहाँ पर कार्य संतोष हो, काम के प्रति उनको संतोष हो, काम करने में उन्हें प्रेरणा महसूस हो, वो प्रेरित हो काम करने के लिए, और काम की जगह पर कोई तनाव ना हो, काम का उन पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ना हो, ये तीन चीज़ें भी महत्वपूर्ण है। अभी हम इसके बारे में डिटेल में ज़्यादा बात नहीं करते क्योंकि ये तीन चीज़ें हमें सेमेस्टर के सिलेबस में पढ़नी ही है। उसके साथ साथ निर्णय प्रक्रिया है, ग्राहक व्यवहार संशोधन है, क्योंकि हर एक समस्या को लेकर डिसीजन मेकिंग करने की रोज आवश्यकता होती है, तो एक वो एक महत्वपूर्ण विषय है। ग्राहक का फीडबैक क्या है, ग्राहक उत्पाद के बारे में या सेवा के बारे में क्या सोचता है, फिर उसमें संशोधन करके ये ढूंढना पड़ता है कि उसमें क्या बदलाव सुधार की आवश्यकता है। उसी प्रकार से कंपनी को आगे ले जाने के लिए कहाँ क्या सुधार की आवश्यकता है, ये देखने का काम भी संशोधन एवं विकास इस प्रक्रिया में होता है। संशोधन करके ढूंढा जाता है कि कहाँ क्या करने की आवश्यकता है और उसे इम्प्लीमेंट करके कंपनी का विकास किया जाता है। उसी प्रकार से ग्राहक सेवा एक महत्वपूर्ण विभाग है। ग्राहक सर्वप्रथम होता है। ग्राहक की समस्याओं को जो देखे उनको सुलझाए, वो संस्था निश्चित रूप से आगे बढ़ती है। और इन सभी प्रक्रियाओं का उद्देश्य जो होता है वो अल्टीमेटली संगठना का विकास होता है। अगर संस्था का विकास होता रहे, वो आगे बढ़ती रहे, तो सब लोग अपना काम अच्छे से करते रह सकते हैं। नहीं तो स्पर्धा में हो या कभी किसी अंदरूनी समस्या के कारण हो, पैसे की कमी के कारण हो, कोई संस्था, संगठना, कंपनी मिल अगर बंद पड़ जाती है तो उस पर निर्भर जितने भी सारे लोग होते हैं वो सभी उससे समस्याग्रस्त हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं। तो इसीलिए इन सभी चीज़ों को जोड़कर संगठना को आगे ले जाना ये एकमेव उद्देश्य होता है वहाँ पर काम करने वाले लोगों का। तो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो ट्यूटोरियल में हमने जानने की कोशिश की कि संगठना क्या होती है, संगठना में कौन-कौन से विभाग होते हैं, संगठना में क्या अधिश्रेणी किस प्रकार की होती है, कौन से घटक होते हैं संगठना को जो संगठना चलाती है, और संगठना में किस प्रकार की प्रक्रियाएँ हमें दिखाई देती हैं। मैं आशा करती हूँ कि जब हम अपने सिलेबस को शुरुआत करेंगे और उसमें संगठना से संबंधित कुछ संदर्भ आएँगे, रेफरेंसेस आएँगे, उदाहरण आएँगे, तो शायद ये सारी जो चीज़ें हम अभी ब्रिज कोर्स में समझने की कोशिश कर रहे हैं ये निश्चित रूप से आपको लाभदायी होंगी। तो अभी ये वीडियो ट्यूटोरियल हम यहीं खत्म करते हैं। अगले वीडियो ट्यूटोरियल में हम जानेंगे संगठनात्मक मनोविज्ञान में क्या करियर ऑप्शंस है और क्या चैलेंजेस है अभी के समय में, किस प्रकार का काम इस क्षेत्र में होता है, उसके बारे में हम अगले लेक्चर में जानेंगे। तभी तक के लिए धन्यवाद।